हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin के बारे में, क्योंकि यहां पर सीरियल से जुड़े ढेर सारे सवाल आपके मन में चल रहे होंगे। एंड सबसे बड़ा सवाल कि जो नए इस टीवी सीरियल का प्रोमो आया है, जो कि और कोई नहीं बल्कि सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin के प्रोडक्शन हाउस का ही एक और टीवी सीरियल है जिसका नाम है तेरी मेरी डोरियां। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सीरियल के जो लीड कलाकार हैं, मुख्य कलाकार है neilbhatt, ऐश्वर्या शर्मा और Ayesha singh, यानी कि विराट पाखी और सई, यही तीनों किरदार जो है उस सीरियल का प्रमोशन करते हुए नजर आते हैं। एक तरफ से ये कहें तो उस सीरियल को फैन फॉलोइंग बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं यही तीनों कलाकार। तो सबसे पहला सवाल तो सभी के मन में यही था और लगातार लोग शेयर कर रहे हैं सवाल कि क्या वो सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin को रिप्लेस कर देगा और क्या ghumhaikisikeypyaarmeiin की जल्द ही हैप्पी एंडिंग हो जाने वाली है या फिर नहीं। जानेंगे डिटेल के अंदर सारी चीजें, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं हम आने वाली स्टोरी लाइन के बारे में, क्योंकि यहां पर सभी लोग जो है चारों तरफ दिमाग लगा रहे हैं। पत्रलेखा फ्यूचर के बारे में सोच रही है, यहां तक कि भवानी काकू भी अपने घर की परंपराओं को लेकर ही सही, रिश्ते नातों को और समाज में अपने स्टेटस को लेकर ही सही, लेकिन वो फ्यूचर के बारे में सोच रही है। और सही भी कहीं ना कहीं यहाँ पर पूरी तरीके से चीज जानती है कि भविष्य में रिश्ते बहुत उलझ जाएंगे, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दिमाग जिसका पूरी तरीके से ब्लॉक हो चुका है वो एक ही किरदार है यहाँ पर, वो भी सीरियल में डीसीपी दिखाया गया है, यानी कि विराट का किरदार। यहाँ पर विराट सभी के प्यार में इतना ज्यादा खो गया है कि उसे कुछ नहीं समझ में आ रहा है कि फ्यूचर का क्या करना है, क्योंकि यहाँ पर विराट पूरी तरीके से सिर्फ अपने अपने बच्चे को अपनाना चाहता है। समाज और उसका जो स्टेटस है मार्केट में वो वो नहीं चाहता कि किस तरीके का है। उसने विनायक के बारे में नहीं सोचा, ना ही भवानी काकू और चौहान निवास की इज्जत के बारे में सोचा, क्योंकि कहीं ना कहीं दोस्तों पत्रलेखा की बातें लास्ट एपिसोड में हमें सही नजर आती है कि किसी और के बारे में नहीं तो कम से कम वीनू और सभी के बारे में तो हमें सोचना ही होगा। एंड पत्रलेखा का जो एग्जाम्पल था पीटीएम वाला, यानी कि पेरेंट टीचर मीटिंग वाला, वो बहुत ही सटीक हमें नजर आता है, क्योंकि विराट अपने रिश्तों को किस तरीके से डिफाइन करेगा ये चीज कोई नहीं समझ सकता है अब तक, और ना ही हम लोगों को समझ में आ रहा है, ना ही I think serial के मेकर्स को कोई रास्ता मिला होगा यहाँ पर कि उन तीनों के रिश्ते को कोई जो कोई नाम दिया जा सके। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर आने वाले एपिसोड के अंदर विराट की जिद जो है वही सबसे आगे निकलने वाली है, और विराट यहाँ पर पूरी तरीके से मनवा कर रहेगा सई को भी पत्रलेखा को भी एक ही स्कूल में दोनों बच्चों को पढ़ाने के लिए। और यहाँ पर दोनों बच्चों की जो है स्कूल यहाँ पर तुरंत ही शुरू होते हुए आपको नजर आएगी और दोनों बच्चे स्कूल जाते हुए भी नजर आएंगे। यानी कि ये कहें कि एक बार तो सभी का एडमिशन विनायक के साथ हो गया, ये कंफर्म है, आप लिख के ले लीजिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम इसके आने वाली कहानी की और कि किस तरीके की होने वाली है। तो मैंने पहले भी आपको बताया है कि एक तरफ से आप मान सकते हैं कि सई और विराट के पास आने की, करीब आने की एक कड़ी ये बन चुका है। लेकिन यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि ट्रायंगल के एक सिरे पर पत्रलेखा और जगताप दोनों ही खड़े हैं यहाँ पर, जहां पर पहले इस तरफ तो पत्रलेखा विराट के साथ है ही है और दूसरी तरफ विराट का गुस्सा जो है वो जगताप बढ़ाने वाला है, क्योंकि विराट को जब पता चलेगा कि सई जिस घर में रह रही है उसका भी सपोर्ट जो है वो जगताप ही कर रहा है, तो यहाँ पर पूरी तरीके से विराट और सई के बीच में एक और बार मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट होगी। एंड विराट की हमेशा ये आदत है शक करने के बाद माफी की गुहार लगाना, जैसा कि अभी लास्ट एपिसोड में आने वाले एपिसोड की शुरुआत में आप देखने वाले हैं कि भवानी काकू से माफिया मांगने वाला है, उनके पैर वैर दबाने वाला है। एंड यहाँ पर पूरी तरीके से भवानी काकू जो है वो समझ जाएगी कि इसकी मति भ्रष्ट हो चुकी है, ये फ्यूचर के बारे में नहीं सिर्फ और सिर्फ अपनी बेटी सभी के बारे में सोच रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों सीरियल के मेकर्स ने neilbhatt जैसे बहुत ही उम्दा कलाकार को जो है यहाँ पर वाकई में डिसअपॉइंट करने वाला रोल दिया है। उनके जो कहानी में उनका किरदार है वो बहुत ही बेहतरीन कई बार लगता है, जब वो पुलिस की वर्दी में होता है, कोई मिशन करता है तो ऐसा लगता है कि यस हीरो होना चाहिए तो neilbhatt जैसा ही होना चाहिए, विराट के किरदार जैसा ही होना चाहिए। लेकिन उसके तुरंत बाद ही neilbhatt को I think ऐसी स्क्रिप्ट पकड़ा जा पकड़ा दी जाती है जिससे पूरे फैंस का गुस्सा जो है उस किरदार को लेकर काफी ज्यादा बढ़ जाता है, विराट के किरदार को लेकर। तो ऐसे में आने वाली कहानी कैसे बढ़ेगी मैंने थोड़ा बहुत आपको आज के इस वीडियो में बता दिया। आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो पिछले दो तीन वीडियोस देख लीजिएगा, लगातार उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कि क्या सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin जल्द ही ऑफ एयर होने वाला है या फिर नहीं होने वाला है। ये सवाल आपके मन में जरूर आना ही चाहिए, क्योंकि यहाँ पर पहले भी कई सारे सवाल इसके ऊपर आए थे। एंड आपको याद होगा कि बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि दो नवंबर को सीरियल ऑफ एयर हो जाएगा, ऑफ एयर हो जाएगा, ऑफ एयर हो जाएगा, पर मैंने आपको कहा था कि ऐसा नहीं होगा। एंड आप जानते हैं कि आज कितनी तारीख हो चुकी है, दो तारीख गए हुए काफी दिन हो चुके हैं और सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin ऑफ एयर नहीं हुआ है। ऐसे में सभी लोग जो है मुझसे पूछ रहे थे कि Rajat भाई आपने पहले ही बताया था, एक बार फिर से बताइए कि क्या अब सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin ऑफ एयर हो जाएगा। वेल सच कहूं तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि अब तो फाइनली लोगों ने मान लिया है कि मेरी कोई ना कोई अपडेट सही होती है यार। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जो है सीरियल अभी भी ऑफ एयर नहीं होने वाला है, आप सभी को मैं बता दूं, क्योंकि यहाँ पर सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin से पहले जो है सीरियल के प्रोडक्शन हाउस ने एक और सीरियल स्टार प्लस पर ही उतारा था जिसका नाम था कभी कभी इत्तेफाक से, आपको याद होगा। ज्यादा दिन वो सीरियल नहीं चल पाया था लो टीआरपी के कारण एंड कहानी बिगड़ गई थी उसकी, क्योंकि डॉक्टर रिधेश की मौत उसमें दिखा दी गई थी एंड पूरी तरीके से ऑडियंस जो है डिसअपॉइंट हो गई थी कहानी के साथ। एंड उसके बाद फिर कहानी किडनैपिंग, टेररिस्ट वगैरह अलग अलग जोन में चले गए एंड कहानी का कबाड़ा हो गया एंड टीआरपी एकदम जमीन पर आकर गिर गई एंड सीरियल के मेकर्स को जो है उसे ऑफ एयर करना पड़ा। यानी कि ये कहूं कि अगर आपके दिमाग में ये चल रहा है कि किसी भी टीवी सीरियल का किसी भी प्रोडक्शन हाउस का एक ही सीरियल एक ही वक्त पे एक ही चैनल पर रह सकता है, तो ऐसा नहीं है। सीरियल के मेकर्स, सीरियल के मेकर्स का बजट और प्रोडक्शन हाउस का जो काम है वो किस तरीके से होता है वो डिपेंड करता है। वो चाहे कितने ही सीरियल एक टाइम पर क्यों ना उतार दे, वो उनके बजट पर, उनके काम पर डिपेंड करता है। वेल, हर सीरियल की जो कास्ट होती है, यानी कि जो डायरेक्शन टीम होती है, जो डायरेक्टर होते हैं, वो सब कोई अलग-अलग जरूर हो सकते हैं, लेकिन प्रोडक्शन हाउस जो है वो एक होता है, क्योंकि प्रोडक्शन हाउस जो है पूरी तरीके से एक तरफ से बजट देने का, इन्वेस्ट करने का काम करता है एंड उसके बाद जो पूरी टीम होती है वो डिसाइड की जाती है एंड सीरियल को प्लॉट पर लाया जाता है। यानी कि ये कहें दोस्तों कि फिलहाल ऐसी कोई अनाउंसमेंट नहीं है कि सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin अपने ही प्रोडक्शन आओ अपने ही साथी सीरियल के साथ जो है रिप्लेस हो जाएगा एंड खत्म हो जाएगा, तो ये बिल्कुल गलत है। जो भी आपको ये चीज बता रहा है आप इस पर फिलहाल यकीन मत कीजिए, क्योंकि ऑफ एयर होने को लेकर फिलहाल कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं होती, कोई भी कह रहा है, चाहे मैं ही क्यों ना कह रहा हूं, आप किसी की बात मत मानिए। सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin फिलहाल ऑफ एयर नहीं होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए अपने ओपिनियन, क्या आप सोचते हैं आने वाले एपिसोड को लेकर विराट के किरदार के बारे में, और क्या आपको लगता है कि सीरियल के मेकर्स जो हैं neilbhatt के साथ जस्टिस कर रहे हैं विराट के किरदार को इस तरीके का बनाकर, या फिर नहीं। अपने ओपिनियन शेयर कर सकते हैं मेरे साथ instagram पर भी, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। दोस्तों मैं मिलूंगा आप सभी से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।